दोस्तों, ये हम सभी को पता है कि Akshay Kumar के फैंस बहुत ज़्यादा हैं और Akshay Kumar अपने फैंस के लिए कुछ भी कर जाते हैं। दोस्तों, लेकिन फैंस की अगर बात करें तो उनको थोड़ा सा बुरा लग रहा है, एक्साइटमेंट लेवल उनका कम हो रहा है, क्योंकि दोस्तों Akshay Kumar की एक फ़िल्म आने वाली है जिसका नाम है laxmmi Bomb और उसका कुछ आउट ही नहीं हो रहा है। लेकिन दोस्तों, अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों अब हम आपके लिए एक ऐसी खबर लेकर सामने आए हैं जिसको सुनकर आपकी एक्साइटमेंट लेवल और भी ज़्यादा बढ़ जाने वाली है। दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोगों को बताते चलें कि पहले खबरें सामने आ रही थी कि जो फिल्म laxmmi Bomb है इसका जो trailer है वो अगस्त के महीने में आउट हो जाएगा और जो फिल्म है वो 9 सितंबर को रिलीज़ कर दी जाएगी डिज्नी hotstar पे। लेकिन दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों, अब हम आपको बताते चलें कि 9 सितंबर को Akshay Kumar का बर्थडे है और 9 सितंबर को बर्थडे के ही दिन फिल्म के मेकर्स और फिल्म की टीम और खुद Akshay Kumar चाहते हैं कि उसी दिन laxmmi Bomb का trailer आउट हो। दोस्तों, वैसे तो Akshay Kumar अपने बर्थडे के दिन कुछ ना कुछ स्पेशल सरप्राइज देते ही हैं। इस बार laxmmi Bomb का trailer जो रिलीज़ करके वो अपने फैंस लोगों को सरप्राइज देंगे। तो दोस्तों, Akshay Kumar की फिल्म laxmmi Bomb का जो trailer है वो आउट होने वाला है 9 सितंबर को और 9 सितंबर को ही ऑफिशियल डेट मिल जाएगी हम सभी को कि आखिरकार laxmmi Bomb फिल्म जो है कब रिलीज़ की जाएगी। तो दोस्तों, ज़्यादा दिन इंतज़ार के नहीं बचे हैं, बस कुछ ही दिनों के अंदर, एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको trailer देखने को मिल जाएगा laxmmi Bomb का। और ये काफ़ी बड़ी और एक्साइटमेंट न्यूज़ है जो कि हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। वहीं दोस्तों, अगर बात करें फिल्म के बारे में तो आपको बताते चलें कि laxmmi Bomb जो फिल्म है इसको डायरेक्ट कर रहे हैं raghav Lawrence, जो कि कंचना की जो फिल्म थी साउथ इंडियन उसमें उन्होंने किरदार निभाया था। इस फिल्म के अंदर Kiara Advani भी होने वाली हैं जो कि Akshay Kumar के अपोजिट किरदार निभाएंगी। तो आप लोग कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं दोस्तों फिल्म laxmmi Bomb के trailer को लेके, नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के अपनी राय जो है ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब कर दोस्तों top open facts ताकि बॉलीवुड की हर खबर मिले आप लोगों को सबसे पहले। धन्यवाद।